बिस्मिल्ला इर्रह्मान रहीम असलाम लेकम वेलकम टूनिकीनस किच्छन आज हम बनाएंगे बदाम वाला हलवा इंग्रीडियन्स हैं सूजी एक अप चीनी एक अप बटर एक टिकी सॉल्टर बटर है मिल्क एक जग या एक लीटर क्रश्ट बदाम और पिस्ताश्यू और बदाम को चील कर बिगो कर चील कर चील का उतार लिया है दो कप ये दो कप बदाम जग में डालकर इनको दूद के साथ ब्लेंड कर लेंगी और दो कप दूद और इसको ब्लेंड करेंगे बदाम अगर आद को विगो कर राखते हैं तो उसानी से चिल का उतराता है तो इस तरह से मैंने दो कप बदाम और अगर एक कप सुची हो तो दो कप बदाम ठीक रहते हैं बदाम वाला हलबा बनाने के लिए दूद कम था और पेस्ट काफी कड़ा हो गया था तो मैंने और दूद डालके तो ब्लेंड किया है और फ्लेम अन कर लिया है मैंने और इसके उपर पैन रख दूगी और बटर शामल कर देंगे पैन में और दूसरी साथ पर पैन में मैंने दूद शामल किया है एक लीटर और इसमें शुगर डालकर इसको उबाल लूँगी तब तक हमार बटर मेल्ट हो गया है इसमें शुजी शामल करेंगे और इसको बूल लेंगे जब तक यह ब्राउन नहीं हो जाती पानी वाले हलवे से थोड़ी सी ज़्यादा कलर देना है हमने इसको क्यों कि यह दूद और बदाम के साथ स्फैद हो जाएगा बाद में यह देखें सुजी मारी ब्राउन होने लगी है थोड़ी देर और अब इसमें दूद शामल कर देंगे दूद उबल गया था दूद में शुगर शामल की थी मैंने यह काफी उबल रहा है और चट्टे भी जा रहे हैं दूसरी सारी तरफ और अब यह जो बदाम में इने पीस लिये थे ब्लैंड कर लिये थे वह लिए शामल काट दूँगी और फिर जग में थोड़ा सा मेने दूद डाल के तो फिर इसको रिंस कर लिया है यह चिंटे काफ तो मैंने ओपर से कवर कर दिया है दो मिनिट के लिए इसको ऐसे पकाएंगे लो हीट पे यह देखें हमारा बदाम वाला हलवा रेडी हो गया है सर्दियों की सौगात है बदामू वाला हलवा तो सर्दियों शुरू होने वाली है मैं सोचा मैं आपको रेस्पी शेयर है बहुत मज़दार और बहुत है बच्चों को पता भी ने चलता कि इसके अदर बदाम है प्का लेते हैं अधर्वाइस बच्छे बदाम शोक से नही खा्टे तो अबसको डिशाओर कर लूगी यह देखे ह्मारा बदाम वाला हलवा बहुत मज़दार और हलती इसमें दू पी अच्छी लगी तो शेयर करें मेरी वीडियो को लाइक करें कमंट करके जरूर बते हैं आपको रेस्पी बसान आए थैंक यू सो मच फर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में अला हाफिस